हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Sunita Sharma पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस पर हम अच्छी अच्छी कुकिंग वीडियोस डालते हैं। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं carrot juice. तो इसके लिए सबसे पहले हम गाजर लेंगे, एक चुकंदर लेंगे और एक नींबू लेंगे और इन गाजर और चुकंदर को अच्छे से छील लेंगे और धो लेंगे। उसके बाद अब इसके हम एंड्स को काट देंगे। ये देखिए, ऐसे हम इन सब के एंड्स को काट देंगे। सर्दियों में गाजर का जूस बहुत अच्छा होता है, गाजर इजी ईज़िली अवेलेबल भी होती है, तो आप इसे ज़रूर बनाएं, पिएं। और ये शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, इससे खून भी बढ़ता है और अगर आप अपना वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी बहुत अच्छा है ये वाला जूस। ये देखिए, और हम आपको एक ऐसी रेसिपी बनाएंगे कि बिल्कुल बाज़ार जैसा बनेगा, क्योंकि अक्सर क्या होता है हम घर में बनाते हैं और जो हम बाज़ार से पीते हैं जूस, उन दोनों में फ़र्क लगता है, हमें टेस्ट सेम नहीं लगता। तो अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगे अपना जूस, तो देखिएगा बिल्कुल बाज़ार जैसा बनेगा। और अगर आपको हमारा वीडियो ज़रा सा भी पसंद आता हो तो इसे लाइक करना ना भूलें और इस पर कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ इसे शेयर करें। चलिए तो अब देखिए, अब हमने अपने कैरेट को ऐसे छोटे-छोटे हिस्सों में काट लेना है। ये हम बिना जूसर के बनाएंगे क्योंकि जूसर अक्सर सबके घर में नहीं होता है और बाज़ार में carrot juice बहुत महंगा मिलता है। तो ये देखिए, आप इसे घर में बना सकते हैं, आपको जूसर की भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, अब हमने अपने कैरेट को छोटा-छोटा काट लिया है। सेम ऐसे हम अपने बीट रूट्स के एंड को काटेंगे, यानी चुकंदर के एंड्स को, और इसको भी छोटे-छोटे हिस्सों में काट लेंगे। देखिए, चुकंदर भी खून के लिए बहुत अच्छा होता है, हीमोग्लोबिन के लिए बहुत अच्छा होता है और ये गाजर के जूस में एक अच्छा सा टेस्ट और कलर देता है जो मार्केट के गाजर के जूस में होता है। अगर आपके पास नहीं है चुकंदर तो आप ना भी डालें तो कोई दिक्कत नहीं, पर अगर होगा तो उससे आपका गाजर का जूस का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और ये हम एक नींबू काट लेंगे, ये देखिए। और हमें यहाँ पे अब नींबू के बीज निकाल लेने हैं कि अगर हम जूस पिए और उसमें उसमें बीज आए तो अच्छा नहीं लगता, मूड ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हम बीज पहले से ही निकाल लेंगे अपने नींबू में से। ये देखिए, इस तरीके से, इस तरीके से बड़ी आसानी से नींबू के बीज निकल जाते हैं और एक भी बीज नहीं रहता है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब हम एक अपना लेंगे यहाँ पे मिक्सर और उसमें हम अपने छोटी-छोटी काटी हुई कैरेट को डालेंगे और साथ-साथ उसमें अपना बीट रूट भी डालेंगे। ये देखिए, मिक्सर तो हर किसी के घर में होता है, तो आप बना के ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट करेगा ये और शरीर के लिए भी बहुत अच्छा होगा।
इससे आपका खून भी बढ़ता है। ये देखिए, अब हमने इसमें डाल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अपना पुदीने के पत्ते डालेंगे और इसमें हम डालेंगे अब एक से डेढ़ ग्लास पानी। यहाँ पे हमने चार से पाँच गाजर ली है तो उसमें हमने यहाँ पे एक डेढ़ ग्लास पानी डाला है। अगर आपकी गाजर की क्वांटिटी कम हो तो पानी भी कम डालिएगा। और ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। इसे हमें पाँच मिनट तक पीसना है। इससे क्या होगा, हमारे सारा गाजर और बीटरूट अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए
वाईफाई बीच बीच में जा रहा है।
ये देखिए अब कितने अच्छे से हमारा मिक्स मिक्स हो रहा है जूस। हम इसे जब तक मिक्स करना है, जब तक ये बड़े बड़े दाने दिखने बंद ना हो जाएं। ये देखिए, हमारा जूस बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। देखिए इसका आप देखिए ऐसा दिखेगा कुछ जूस। अब आप ये मत सोचिएगा कि ये तो अभी भी इसमें बारीक नहीं है, जूस जैसा नहीं है, क्योंकि अब इसे हम बनाएंगे। तो अब इसमें एक आप बाउल लेंगे और उस पर एक छलनी रखेंगे। आप चाहे तो आटा छानने वाली छलनी भी यूज़ कर सकते हैं और उसमें हम अपना ये जूस डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए, और इसको हम दबा दबा के जूस निकालेंगे, क्योंकि ये फाइबर होता है अपने गाजर में, तो ये हम जितना भी पीस ले पीसेगा नहीं। और आप ये मत समझिएगा कि ये वेस्टेज है या फिर हमारा इससे गाजर वेस्ट हो रहा है। फिर जब आप जूसर से निकालते हैं तो भी ये पल्प निकल जाता है, सिर्फ जूस जूस आता है गाजर का। और इस पल्प को हम बाद में भी यूज़ कर सकते हैं, रीयूज़। आप इससे गाजर का हलवा बना सकते हैं या कोई मिठाई बना सकते हैं, आप इसे पराठे बना सकते हैं, हम बहुत सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, तो ये वेस्ट नहीं जाएगा। ये देखिए, और इसको हम अच्छे से दबा के जूस निकाल लेंगे इसका सारा। ये देखिए कितना अच्छा रंग आ रहा है हमारे जूस का। बस अब इसे दबा दबा के हमें अपना सारा जूस निकाल लेना है। देखिए अच्छे से दबाइएगा, जब तक ये बिल्कुल सूखा सूखा सा ना हो जाए तब तक हमें इसे ऐसे दबा दबा के इसका जूस निकालना है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से, और रंग बहुत प्यारा आएगा हमारे जूस का, एकदम लाल लाल। और इसमें बीटरूट है, अभी हम नींबू भी डालेंगे, पुदीना भी है, तो टेस्ट तो बहुत अच्छा ही करेगा ये, और शरीर के लिए भी साथ साथ हेल्दी है। ये देखिए अब हमारा जूस बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। कितना सुंदर लग रहा है, बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है। अब इसमें हम अपना, हमने जो आधा नींबू काटा था वो डालेंगे। आप नींबू ज़्यादा भी डाल सकते हैं, टोटली आपके टेस्ट के अनुसार। ये देखिए हमने अपने इसमें नींबू का रस डाल लिया है। अब चलिए इसे हम सर्व करने चलते हैं। यहाँ पे हमने दो, हमने यहाँ पे दो ग्लास जूस बनाया है इससे। ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक अपने ग्लास में। इसका काले नमक से स्वाद बढ़ जाता है हमारे जूस का, और मार्केट में भी वो काला नमक ही डालते हैं तब भी जूस का स्वाद अलग आता है। और ये देखिए इसमें अब हम डालेंगे अपना जूस। काला नमक भी शरीर के लिए अच्छा होता है, नॉर्मल नमक नहीं है।
बस ये देखिए, अब इसमें अपना जूस डालेंगे। और हमने काला नमक पहले इसलिए डाला है क्योंकि अब अगर हम ऐसे जूस डालेंगे तो काला नमक अपने आप ही जूस में मिक्स हो जाएगा। और अब इसमें हम डालेंगे बिल्कुल फ्रेश हाथ से तोड़ा हुआ पुदीना। पुदीने को हम ऐसे हाथ से ही तोड़ेंगे, इससे क्या होता है इसका टेस्ट ज़्यादा आता है बढ़ के। ये देखिए, मैं ऐसे बिल्कुल अपने नखूनों और उंगलियों से इसको ऐसे हल्का हल्के छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है। ये देखिए, और अब इसको हम अपने दोनों ग्लासों में डाल लेंगे। बस हमारा कैरेट जूस यानी गाजर का जूस बन के रेडी हो चुका है। आप इसे रोज़ एक गिलास पीजिए, आपकी स्किन अच्छी होएगी, वेट लॉस में भी आपको बहुत हेल्प करेगा और टेस्टी तो है ही ये। तो आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत अच्छा बनेगा ये। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, कितना अच्छा कलर आया है इसका। और बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। बच्चे अक्सर गाजर खाने में नखरे करते हैं, तो ऐसे पिलाइए, खुश होके पिएंगे और उनके लिए शरीर के लिए भी अच्छा होगा। और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारी अगली वीडियो का इंतज़ार करें। धन्यवाद।